Brought to you by Agilus Diagnostics.
Agilus Diagnostics.
तो भैया पकड़ लिया गया वो आदमी जिसने Noida के डीएम के सोशल मीडिया को हैक कर लिया और ना सिर्फ हैक किया बल्कि नेता प्रतिपक्ष और Congress नेता Rahul Gandhi पर आपत्तिजनक टिप्पणी की। तो भैया इस शख्स को पकड़ा भी है पुलिस ने और पुलिस ने ही ये दावा किया है कि इसी व्यक्ति ने Congress नेता Rahul Gandhi के खिलाफ डीएम के एक्स हैंडल से आपत्तिजनक टिप्पणी की थी। बकौल पुलिस ये सारा कांड करने वाला सोहन सिंह है और सोहन सिंह अलीगढ़ के अतरौली थाना का रहने वाला है। पुलिस ने सोहन के पास से मोबाइल भी बरामद किया है जिससे Rahul Gandhi के खिलाफ आपत्तिजनक टिप्पणी की गई थी। दरअसल इस पूरे मामले की शुरुआत Congress प्रवक्ता supriya shrinate के पोस्ट से हुई, जिसमें उन्होंने एक बातचीत का क्लिप शेयर किया जिसमें सुप्रिया पीएम मोदी पर हमला कर रही हैं। उन्होंने टिप्पणी की, इतिहास बनता है और इससे बदला नहीं जा सकता। नरेंद्र मोदी जानते हैं कि इतिहास उन्हें कैसे याद रखेगा और इसलिए वे चिंतित हैं। supriya shrinate की इसी पोस्ट पर एक कमेंट आता है। ये कमेंट Noida यानी कि गौतम बुद्ध नगर के डीएम के आधिकारिक एक्स हैंडल से किया गया और इस पर supriya shrinate को ट्रोल करते हुए Rahul Gandhi पर बेहद आपत्तिजनक कमेंट किया जाता है। गौतम बुद्ध नगर के डीएम के आधिकारिक एक्स हैंडल से किए गए कमेंट के बाद बवाल मच जाता है। एक जिम्मेदार ऑफिसर होते हुए इस तरीके के शब्द और ट्रोलिंग कैसे, इसको शर्मनाक बताया जाने लगता है और सबसे पहले इस पर खुद कमेंट करती है supriya shrinate. सुप्रिया लिखती है, ये DM Noida है, पूरे जिले की जिम्मेदारी है। देश के नेता विपक्ष Rahul Gandhi के बारे में इनकी भाषा और विचार जरूर देखे जाएं। साफ है कि प्रशासनिक अमले में संघियों की भरमार है और अब वो संवैधानिक पद पर बैठकर नफरत को हवा दे रहे हैं। यही नहीं, Congress नेता पवन खेड़ा ने भी सिविल सेवा के राजनीतिकरण पर सवाल उठाते हुए कहा कि क्या अब भाजपा शासन में आई ए एस अधिकारियों को इस तरह की राजनीतिक टिप्पणी करने का आदेश दिया गया है। और ये कहते हुए उन्होंने योगी आदित्यनाथ और होम मिनिस्ट्री को भी टैग किया। हालांकि जब बवाल मचा तभी Noida डीएम का जवाब भी आया। उन्होंने तभी एक स्पष्टीकरण जारी किया जिसमें दावा किया गया कि पोस्ट उन्होंने नहीं लिखी और उनके ट्विटर हैंडल का दुरुपयोग किया गया। बयान में कहा गया किसी असामाजिक तत्व ने डीएम गौतम बुद्ध नगर की आईडी का दुरुपयोग किया है और गलत टिप्पणी पोस्ट की है। इसे गंभीरता से लेते हुए तुरंत एफ आई आर दर्ज करके कानूनी कार्रवाई की जा रही है और गलत ट्वीट टिप्पणी की साइबर सेल द्वारा जांच की जा रही है। और अब पुलिस ने सोहन सिंह को गिरफ्तार कर लिया है। Noida से भूपेंद्र चौधरी की रिपोर्ट, UP Tak.